हेलो, जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत करता हूं मैं विनोद प्रजापति आपका अपने YouTube channel Avatar study seven zero five four पर। तो आप सभी कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सभी लोग कुशल होंगे और अपनी तैयारी बखूबी से कर रहे होंगे। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं अभिकेंद्र बल के आगे अपकेंद्रीय बल के बारे में, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो आइए दोस्तों, हम चर्चा करते हैं अपने टॉपिक या अपने सेशन पर, जो कि आज का सेशन है अपकेंद्रीय बल। जैसा कि दोस्तों मैंने इसके पिछले वाले वीडियोस में अभिकेंद्रीय बल के बारे में बताया था, उसके फार्मूले क्या थे और उसके उदाहरण क्या-क्या थे, वह सभी हम अपने पिछले वाले वीडियो में आपको बता दिया था। आज हम चर्चा करने वाले हैं अपकेंद्रीय बल के बारे में। तो देखिए दोस्तों, अपकेंद्रीय बल है क्या? अपकेंद्रीय बल, जिसे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के रूप में भी जानते हैं। देखिए दोस्तों, वृत्तीय पथ पर गतिशील पिंड पर कार्यरत अभिकेंद्रीय बल की प्रतिक्रिया में उसके विपरीत दिशा में एक बल का केंद्र के बाहर की ओर कार्यरत होता है। क्या तो होता है दोस्तों? वृत्तीय पथ पर गतिशील पिंड पर कार्यरत अभिकेंद्रीय बल की प्रतिक्रिया में उसके विपरीत दिशा में एक बल केंद्र के बाहर की ओर कार्यरत होता है तथा यह एक प्रकार का आभासी बल होता है जिसे जिसे अपकेंद्रीय बल कहा जाता है। तो दोस्तों, आपको समझ में आ चुका होगा कि अपकेंद्रीय बल और अभिकेंद्रीय बल में अंतर क्या होता है। अपकेंद्रीय बल वह बल है जो वृत्तीय पथ पर गतिशील पिंड पर कार्यरत अभिकेंद्रीय बल की प्रतिक्रिया में उसके विपरीत दिशा में एक बल केंद्र के बाहर की ओर यह कार्यरत होता है, उसे अपकेंद्रीय बल भी कहते हैं। यह एक प्रकार का आभासी बल होता है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि अपकेंद्रीय बल कैसा बल है, तो यह एक प्रकार का आभासी बल है। क्या है दोस्तों? यह एक प्रकार का आभासी बल होता है। ये आपको ध्यान रखना है, बेहद ही इंपॉर्टेंट है। ये कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है कि अपकेंद्रीय बल का जो बल होता है वह किस प्रकार का बल होता है दोस्तों, तो वह आभासी बल होता है। अब हम इसके अगले बिंदु पर चर्चा करते हैं कि अपकेंद्रीय बल के बारे में और अन्य चीजें क्या-क्या बताई गई हैं इस वीडियो में। तो देखिए दोस्तों, उदाहरण उदाहरण से समझिएगा कि अपकेंद्रीय बल काम कैसे करता है, काम कैसे करता है। उदाहरण नंबर वन क्या है दोस्तों? वॉशिंग मशीन कामा दूध से मक्खन बनाने वाली मशीन कामा अपकेंद्रीय बल पर क्रियाशील होते हैं। देखिए दोस्तों, जब वॉशिंग मशीन होती है, वॉशिंग मशीन वह अंदर की ओर कार्यरत करती है, लेकिन जो उसका बल होता है वह बाहरी की ओर लगता है।
कैसे दोस्तों? जो उसका देखो क्या होता है कि एक बल की प्रतिक्रिया में उसके विपरीत दिशा में एक बल केंद्र के बाहर की ओर कार्यरत होता है। आपको समझ में आ रहा होगा कि वॉशिंग मशीन के अंदर भले ही कपड़े धुले जाते हों, लेकिन क्या होता है कि वह जब बल होता है वह बाहर की ओर लगाती है। अच्छा ये बताओ, मान लीजिए वॉशिंग मशीन का जो आवरण होता है वह ढका होता है तो उसके अंदर अच्छे से कपड़ा धुल जाता है, लेकिन कहीं उस कवरेज को उस कवरेज को हटा दिया जाए और वॉशिंग मशीन चला चालू करके उसमें कपड़े डाल दिए जाए तो कपड़ा सारा बाहर फेंक देगा। फेंक देगा कि नहीं दोस्तों? क्यों? क्योंकि वह बाहर की ओर बल लगा रहा है। तो कैसा बल हुआ? अपकेंद्रीय बल। दूध से मक्खन बनाने वाली मशीन। तो क्या होता है दोस्तों, दूध से मक्खन बनाने वाली मशीन, मशीन का तो छोड़ो, आप देखिए कि जो होता है गांव में एक खैलर नाम का होता है, लकड़ी का बना होता है, उसी से बार बार आपस में घुमाते हैं उसको, लकड़ी का होता है, बना रहता है, अपने हाथों से बार बार घुमाते हैं तो उसमें मक्खन आ जाता है, दूध से मक्खन बन जाता है। दही होती है, दही को उस रोलर से बार बार रोलिंग किया जाता है, उस लकड़ी के खैलर जिसे बोला जाता है, उसे रोलिंग करते हैं तो उसमें जो मक्खन होता है वह निकाला जाता है। तो कैसे? लेकिन वह जो बल होता है वह बाहर की ओर लगता है, ना कि अंदर की ओर। एक बार अंदर फिर एक बार बाहर, एक बार अंदर फिर एक बार बाहर, उसी में मस जाता है। तो उसमें जो साइट्रिक जो एसिड होती है, सॉरी जो मक्खन होती है दूध में, वह निकल जाती है आसानी से। तो आपसे एग्जाम में पूछ सकता है दूध से मक्खन बनाने वाली मशीन का किस बल से उदाहरण है? तो अपकेंद्रीय बल का उदाहरण है। उसी प्रकार वॉशिंग मशीन किस बल का उदाहरण है? तो अपकेंद्रीय बल का उदाहरण है दोस्तों। जो कि बल क्रियाशील होता है वही अपकेंद्रीय बल का उदाहरण होता है। यह आपको विशेष ध्यान रखना है प्रति। परंतु वॉशिंग मशीन और दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन आपको जरूर अपने दिमाग में रखनी होगी, क्योंकि ये सारे एग्जाम्स में पूछे जा चुके क्वेश्चंस हैं कि वॉशिंग मशीन किस बल का उदाहरण है, अपकेंद्रीय या अभिकेंद्रीय बल का। तो अपकेंद्रीय बल का ये याद रखना है मित्रों। तो अब हम चर्चा करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर और या अगले बिंदु पर। तो देखिए दोस्तों क्या है अपकेंद्रीय बल, कार्य कैसे करता है वो हम आपको समझाएंगे इस फिगर्स के जरिए। देखिए कोई वस्तु होती है दोस्तों, कोई वस्तु होती है, ये केंद्र है। देखिए सारी वस्तुएं आपने यहाँ डोलना क्या किया, यहाँ से घूमा, पूरा वाटर घुमा दिया, मान लीजिए कुछ भी हो, मक्खन हो, दूध हो, कुछ भी कुछ भी घुमा दिया आपने यहाँ से। एक बार जब घुमाओगे तो ये ऐसे, एक बार घूमेगा फिर ऐसे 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 करके इसका जो आवरण होगा दोस्तों, इसका आवरण जो होगा बाहर की ओर भागेगा, भागेगा नहीं। जब यदि बाहर की ओर भागेगा उसका आवरण तो अपकेंद्रीय बल का होगा। कोई बल होता है, ध्यान दीजिएगा, कोई भी बल होता है, ये देखिए इसमें बना हुआ है, ये केंद्र है, इस केंद्र के बाहर की ओर प्रक्रिया कर रहा है, इधर भी केंद्र के बाहर की ओर और इधर भी केंद्र के बाहर की ओर। तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि अपकेंद्रीय बल का क्या होता है, बाहर की ओर जब क्रिया करे तो वह कौन सा बल होता है, अपकेंद्रीय बल। क्या होता है दोस्तों, अपकेंद्रीय बल। अब आप सोच रहे होंगे कि अपकेंद्रीय बल में फार्मूला क्या लगता है, तो फार्मूला देखिए दोस्तों इसी के नीचे लिखा हुआ है।
ध्यान से देखिएगा सभी लोग, F is equal F is equal, ये देखिए F is equal M A, इसे M V square M V square upon R के रूप में भी जानते हैं। अब आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि आखिर we square by are कहाँ से आया, तो यह ए का मान होता है दोस्तों, ए is equal होता है V square by R. Formula क्या कह रहा है, एम ए, तो M into V square by R, वही फार्मूला जाके डेट में निर्माण करेगा M V square by R. समझ में आ गया होगा दोस्तों आपको कि अपकेंद्रीय बल का जो फार्मूला होता है वह कैसे क्रिएट किया गया है, या F is equal M A से क्रिएट किया गया है, और इसका जो एग्जैक्ट फार्मूला होगा वो होगा M V square by R. तो देखिए मित्रों, अब हम चर्चा करते हैं अपने अगले बिंदु पर, क्या है बल आघूर्ण। क्या है दोस्तों बल आघूर्ण, टॉर्क्यू जिसे हम जानते हैं बल आघूर्ण। ध्यान से समझिएगा दोस्तों, यह आपकी लाइफ का बहुत ही सिंपली और बहुत ही मुश्किल जो पार्ट होता है या लाइफ के समय जो आपकी उम्र होती है दोस्तों अट्ठारह से अठारह से स्टार्ट होकर जो इक्कीस की उम्र होती है, इसी में आप चाहे बन जाओ चाहे बिगड़ जाओ ना, तो आपको समझना होगा अपने लाइफ के साथ कि आपको करना क्या है। एक लाइफ में अभी क्या है, पढ़ाई करनी है, पढ़ाई नहीं करनी, पढ़ाई के माध्यम से आपको बिजनेस करना है, बिजनेस करो, जो भी आपको करना है दिल से करो, नहीं आप जो भी कार्य करें वो मन लगा कर करें और पूरी लगन के साथ करें, चाहे वह पढ़ाई हो, चाहे वह बिजनेस हो, चाहे वह खेती ही क्यों ना हो, क्योंकि जय जवान जय किसान, किसान ही हैं तो हम सभी हैं। आपको समझ में आ रहा होगा, हर व्यक्ति, यहाँ कोई अंबानी का बेटा नहीं है, हर कोई व्यक्ति जितने भी एस एस सी की तैयारी करते हैं अधिकतर जाने माने कोई ना कोई किसान का ही लड़का ही होता है। तो देखिए दोस्तों, आपको लगता होगा कि हमारे पिताजी कैसे कमा कर हमें पढ़ाते लिखाते हैं, आपको ये याद रखना होगा और उन्हीं की मुरझाए चेहरों को देखकर ये आपका मोटिवेशन जागना चाहिए कि हमें अच्छे से तैयारी करनी होगी और जल्द ही कोई गवर्नमेंट जॉब हासिल करनी होगी। तो दोस्तों आप लोग मन लगाकर पढ़िए और अच्छे से पढ़िए, कोई भी वीडियोस मिस मत करिए। आप पूरे वीडियोस चैनल पर डाले गए हैं, वह वीडियोस देख लें। नहीं, ऐसा हम नहीं कह रहे कि हमारा ही चैनल है, आप अच्छे से पढ़िए, जहाँ भी पढ़िए मन लगाकर पढ़िए, लेकिन दिल से पढ़िए, शिद्दत से पढ़िए। ऐसा नहीं कि आप आए स्क्रीनशॉट लिए, वीडियो देखे, चले गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको पढ़ना है तो अच्छे से पढ़ना है, नहीं तो नहीं पढ़ना है, कुछ काम कर लो, माता पिता का हाथ बटाओ काम में ना। तो पढ़ना है तो अच्छे से पढ़ना है, नहीं तो नहीं पढ़ना है। कोई भी काम करो लगन से करो, वरना मत करो। तो आइए हम सेशन पे चर्चा करते हैं दोस्तों। क्या है हमारा सेशन? बल आघूर्ण, जिसे हम टॉर्क्यू के रूप में भी जानते हैं। तो जो उसकी परिभाषा है एक बार देखिएगा दोस्तों, वह बल जो किसी पिंड में जो किसी पिंड में घूर्णन या रोटेशन और ट्विस्टिंग उत्पन्न करता है उत्पन्न करता है बल आघूर्ण कहलाता है। बल आघूर्ण जिस बिंदु पर कार्य करता है जिस बिंदु पर कार्य करता है उसे पिंड का अक्ष या एक्सिस कहा जाता है तथा पिंड इसी अक्ष पर घूर्णन गति करता है। देखिए क्या होता है दोस्तों, कोई पिंड है मान लीजिए और ये उसका केंद्र है, जो किसी पिंड में घूर्णन उत्पन्न करता है जो किसी पिंड में घूर्णन उत्पन्न करता है उत्पन्न करता है वह बल आघूर्ण कहलाता है। जो बल आघूर्ण जिस बिंदु पर कार्य करता है, ये देखिए दोस्तों, मान लीजिए ये बिंदु है, जिस बिंदु पर कार्य करता है कार्य करता है उस पिंड का अक्ष, जो उस पिंड का अक्ष होता है जो उस पिंड का अक्ष होता है तथा उस पिंड की अक्ष पर घूर्णन का, उस देखिए ये पिंड है, ये पिंड टोटली है, इसका केंद्र है, इसके प्रति जो घूर्णन करेगा जो घूर्णन करेगा वह क्या कहेगा, बल आघूर्ण। जब कोई भी बल नहीं करेगा तो उसमें बल का प्रयोग तो होगा नहीं, लेकिन जब वह घूर्णन करेगा तो किसी ना किसी बल का तो प्रयोग वह कर ही रहा है, तो उसे हम एग्जैक्ट रूप से क्या बोलते हैं दोस्तों, बल आघूर्ण। क्या बोलते हैं, बल आघूर्ण। एक बार फिर से ध्यान से समझिएगा, वह बल जो किसी पिंड में घूर्णन उत्पन्न करता है बल आघूर्ण कहलाता है। बल आघूर्ण जिस बिंदु पर कार्य करता है उसे पिंड का अक्ष कहा जाता है तथा पिंड उसी अक्ष पर घूर्णन करता है जो कि बल आघूर्ण को जो कि बल आघूर्ण के केंद्रों में विसर्जन न होकर बल्कि उसके अंदर ही जो अक्ष होते हैं वह घूमा जाए तभी वह क्या होगा, घूर्णन कहलाएगा। इस प्रकार इसे बल आघूर्ण का नाम दिया गया है, जिसे हम इंग्लिश में टॉर्क्यू के रूप में भी जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना होगा, इसमें बेहद इंपॉर्टेंट ये है कि किसी भी पिंड में घूर्णन जो उत्पन्न करे वह क्या कहलाता है, बल आघूर्ण। इतना और इतना, मतलब जो बल किसी पिंड में घूर्णन गति उत्पन्न करता है वह बल आघूर्ण कहलाता है। देखिए दोस्तों, बल आघूर्ण को हम टाउ से प्रदर्शित करते हैं, टाउ ऐसे बनता है, ध्यान देना, टाउ से प्रदर्शित करते हैं। बल आघूर्ण को हम टाउ से प्रदर्शित करते हैं। और बल आघूर्ण नेक्स्ट पॉइंट जो है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, बल आघूर्ण बल आघूर्ण पिंड पर लगाए गए बल के परिमाण तथा घूर्णन अक्ष के बल की क्रिया रेखा के लंबवत दूरी के गुणनफल के बराबर होता है और इसका मात्रक न्यूटन मीटर है। क्या है दोस्तों, इसका मात्रक न्यूटन न्यूटन मीटर है। क्या है दोस्तों, न्यूटन मीटर। अब इसके आगे थोड़ा हम चर्चा कर लेते हैं कि क्या है पिंड के अक्ष। ध्यान दीजिएगा, पिंड के अक्ष से अधिक दूरी पर बल लगाने से यह अधिक प्रभावी होता है या अधिक प्रभावी होता है, जैसे पेचकस के द्वारा पेंच घुमाना, दरवाजे के हत्थे कब्जे से दूर लगाना, गन्ना पेरने की मशीन, में बैलों को केंद्र से दूर बांधकर घुमाना। आप समझ रहे होंगे कि यह उदाहरण क्यों दिया गया है, तो हम आपको डीपली समझाते हैं कि पेचकस क्या होता है दोस्तों। आप स्क्रू ड्राइवर लिए रहते हैं और जिसका हैंडल यहाँ होता है आपके पास, हैंडल होता है आपका यहाँ के पास, लेकिन जो उसमें क्या होता है आगे नुकील टाइप का बना रहता है थोड़ा, मान लीजिए ऐसे होता है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ऐसे बना होता है। तो आप यहाँ से स्क्रॉल करते हैं, इसको इसको स्क्रॉल करते हैं या घूर्णन करते हैं, तो यहाँ का जो पूरा बल होता है इस पर लग के यह आसानी से खुल जाता है। तो कैसा बल है यह? एक बल आघूर्ण, मतलब आघूर्ण जो घूर्णन प्रति का घूर्णन मतलब घूर्णन की प्रक्रिया को अंजाम देवा कैसा बल होगा? बल आघूर्ण होगा। जैसे कि पेचकस के द्वारा पेच घुमाना, दरवाजे के हत्थे पर कब्जे से दूर लगाना। यदि आप कब्जे के पास लगा देंगे तो बल बहुत ही ज़्यादा लगेगा, इसीलिए दरवाजे के एकदम साइड की ओर ही आप कुंडी को लगाते हैं, जिससे आसानी से पकड़कर आप दरवाजा खोल सकें। दूसरा उदाहरण, तीसरा उदाहरण, गन्ना पेरने की मशीन में बैलों को केंद्र से दूर बांधकर घुमाना। आपको गन्ना क्या करना है? पेरना है। ध्यान दीजिएगा, गन्ना पेरना है तो दूर की ओर क्यों बांधेंगे, लाग पास भी तो बांध सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं बांध सकते? क्योंकि जो उसका आवरण होगा उसमें क्या करेगा, क्या करेगा दोस्तों, जो उसका आवरण होगा, मान लीजिए दरवाजे के हत्थे के कब्जे अगर दूर लगा देंगे तो उसका आवरण उसमें कनेक्टिविटी होगा और आपको उसे खोलने में प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी। तो नहीं, आप दरवाजे को हत्थे के बगल मतलब एकदम दरवाजे के कोने इस साइड आगे की ओर लगवाएंगे तो वह दरवाज़ा आसानी से ओपन हो जाएगा। इसी में देखिए, गन्ना पेरने की मशीन दो में बैलों को केंद्र से दूर बांधकर घुमाना। क्या होता है दोस्तों, बैल को यदि पास ले लाकर घुमाएं तो उस पर ज़्यादा बल लगेगा, वहीं आप थोड़ा पाँच मीटर आगे की ओर जाकर खींचें तो आपके बल तीन गुना बढ़ जाती है, जिससे इन सभी को जिससे इन सभी उदाहरणों को आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो बताइए आपको यह वीडियो कैसा लगा। देखिए, आपको जो भी वीडियो अच्छा लगे या ना लगे तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। और हाँ, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपसे मिलते हैं कल एक नए वीडियो में नए जोश के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।